नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। सुप्रीम कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में दिल्ली के पूर्व मंत्री और आम आदमी पार्टी के नेता सत्येंद्र जैन को राहत देने से इनकार कर दिया है। उनकी सभी याचिकाएं खारिज कर उन्हें तुरंत सरेंडर करने के लिए कहा गया है। बुधवार को ही वे कोर्ट में पेश होने के लिए तैयार हों। उनके अलावा मामले में सह आरोपी अंकुश जैन और वैभव जैन की भी जमानत याचिकाएं खारिज हो गई है। सत्येंद्र जैन को मई दो हज़ार बाईस में ई डी ने मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया था। कोर्ट ने मेडिकल ग्राउंड पर उन्हें करीब नौ महीने पहले अंतरिम जमानत दी थी। हालांकि कोर्ट ने उन पर इस मामले से जुड़े गवाहों, शिकायतकर्ताओं आदि पर प्रभाव का इस्तेमाल करने, राजनीतिक गतिविधियों में हिस्सा लेने जैसे कई तरह की पाबंदियां भी लगाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने सत्येंद्र जैन को इलाज के लिए अंतरिम जमानत पर छह हफ्ते के लिए न्यायिक हिरासत से छोड़ा था, लेकिन इस अवधि को अब नौ महीने से भी ज्यादा हो गया है।